Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सेमी पटियाला सलवार की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी। हम यहाँ पर सेमी पटियाला सलवार की ड्राफ्टिंग और थ्योरी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले सेमी पटियाला सलवार की थ्योरी लिख लेते हैं। हमें सेमी पटियाला सलवार में किन किन मेज़रमेंट की ज़रूरत होती है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें सलवार की लंबाई, यहाँ पर 40 इंच हमारी सलवार की लंबाई है। कमर हमारी यहाँ है 34 इंच और आसन या मोड़ भाग हमारा 13 इंच, हिप हमारे हैं 38 इंच और मोहरी हमारी है 8 इंच। आप, आपका जो भी मेज़रमेंट हो उसके हिसाब से आप यहाँ पर निशान लगाएंगे। मैंने यहाँ पर एक मेज़रमेंट लिया है और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पर ड्राफ्टिंग करके बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि आप आपके नाप के अनुसार कैसे यहाँ पर कपड़े पर निशान लगाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले आप इसे नोट कर लीजिए। विधि है, इसके लिए हमें सवा दो मीटर, देखिए सेमी पटियाला सलवार के लिए कम से कम हमें सवा दो मीटर, दो मीटर में भी काफ़ी अच्छा घेर आ जाता है, पर आप अगर पटियाला लुक उसको देना चाहते हैं तो आप सवा दो मीटर कपड़ा लीजिए। और इसके बाद हम कपड़े को चार भाग में फोल्ड करेंगे। हम जब कपड़े की कटिंग करेंगे तो उसको चार भाग में फोल्ड करेंगे। इसके बाद हमारे यहाँ सेकेंड पॉइंट आ जाता है। इसके बाद हमें सलवार की लंबाई पर निशान लगाना है। हमें बेल्ट का 8 इंच मार्जिन माइनस कर कर सलवार की लंबाई पर निशान लगाना है। हम यहाँ पर बेल्ट सलवार बना रहे हैं। देखिए, हम यहाँ पर सही पटियाला जो सलवार है ये हमारा बेल्ट रहेगा और ये हमारा कमर का हिस्सा रहेगा जिसमें हम सल देकर इसमें बेल्ट में लगाएंगे। तो हमें सबसे पहले यहाँ जितना लंबा हम बेल्ट ले रहे हैं उसकी मार्जिन हमें निकाल कर और फिर सलवार की लंबाई पर निशान लगाना है। देखिए, इस तरह से हम जो भी हमारा बेल्ट का मार्जिन रहेगा वो ऊपर निकाल देंगे और हमारे पूरी लेंथ पर निशान लगा लेंगे। जैसे हमने यहाँ पर ये मार्जिन निकाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पर 40 इंच, हमारे 40 इंच सलवार की लंबाई है या आपका जो भी मेज़रमेंट हो सलवार की लंबाई का उस पर निशान लगा लेंगे। इसके बाद हमें मोड़ भाग 13 इंच पर निशान लगाना है। इसके बाद हमें मोहरी का निशान लगाना है। मोहरी अगर आपको बड़ी चाहिए तो आप यहाँ पर मोहरी बड़ी भी रख सकते हैं। इसके बाद हमें कमर की चौड़ाई में कपड़े को जोड़ लगाना है। देखिए, यहाँ पर हम सेमी पटियाला बना रहे हैं तो जो हमारी कपड़े की चौड़ाई रहेगी उससे हम यहाँ सबसे पहले मोड़ भाग का निशान लगाएंगे। उसके बाद जो हमारा जो ये वाला हिस्सा है, मोरी के हिस्से जो जो हमारे ये ट्रायंगल शेप में चार कपड़े आपको यहाँ पर निकलेंगे तो इसे हम इसे चौड़ाई में जोड़ देंगे ताकि कपड़े की जो चौड़ाई है वो बढ़ जाएगी और हमें इसमें काफ़ी घेरदार सलवार मिलेगी। इसकी कमर का भाग की चौड़ाई में कपड़े को जोड़ना है। देखिए, हमें इस तरह से यहाँ पर जोड़ लगाएंगे। ये जो हमारे चार ट्रायंगल शेप है ये हमें यहाँ से मिलेंगे। जब आप कपड़े की कटिंग करेंगे इस तरह से तो इस वाले हिस्से में हमें यहाँ से ये ट्रायंगल शेप मिलेंगे।
देखिए ये वाला जो हमारा कपड़ा सीधा रहेगा और यहाँ हम मोरी का निशान लगाएंगे। देखिए यहाँ से ये हमारे आसन के निशान से ये निशान, ये जो हिस्सा रहेगा इसे हम उठाकर यहाँ कमर के भाग में जोड़ेंगे, जिससे हमें जो कमर की जो चौड़ाई है, हमें कमर में कपड़ा, इससे जो हमारे कमर की चौड़ाई बढ़ जाएगी और सलवार काफ़ी घेरदार होगी। देखिए मैं यहाँ पर आपको ड्राफ्टिंग पर समझाती हूँ कि आपको किस तरह से कपड़े पर निशान लगाना है। तो सबसे पहले देखिए ये हमारा फोर फोल्ड कपड़ा है, हमने चार भाग में कपड़े को बिछा लिया है। इसके बाद हम सबसे पहले सलवार की लंबाई पर निशान लगाएंगे। तो सलवार भी लंबा की लंबाई पर निशान लगाने के लिए हम जो हमारा बेल्ट का मार्जिन है, जैसे हमारा सिक्स इंच बेल्ट का मार्जिन है, तो हम इंच टेप इस तरह से सिक्स इंच का मार्जिन ऊपर निकाल देंगे और उसके बाद हमारी ये फोर्टी इंच लंबाई है तो उस पर निशान लगा लेंगे, या आप जितनी भी Kurti की जो आपकी सलवार की लंबाई है उस पर निशान लगाना है। हमने बेल्ट का हिस्सा ऊपर निकाल देना है, हम इसमें अटैच करेंगे अलग से। इसके बाद हमारा ये आ जाता है कमर का हिस्सा, ये हमारी कमर का हिस्सा है। इसके बाद हम लगाते हैं इसके मोड़ भाग पर निशान। तो हमारा जो भी कमर का हिस्सा है उससे नीचे हम तेरह इंच पर निशान लगाएंगे। देखिए इस तरह से हम तेरह इंच पर निशान लगा लेंगे। इसके बाद हम हमारा मोरी का निशान, ये जो हिस्सा है हमारा मोरी का हिस्सा है, इस पर हम निशान लगाएंगे आठ इंच पर। इस तरह से आठ इंच पर हम मोरी का निशान लगाएंगे। अगर आपको मोरी का बड़ी चाहिए तो आप इसे नौ या दस इंच पर भी रख सकती हैं, पर जो पटियाला सलवार होती है उसमें मोरी कम होती है तो आप छः या आठ इंच पर ही निशान लगाएं, इससे ज़्यादा ना लगाएं। इसके बाद ये जो हमारा आसन का हिस्सा है, आसन का कोना और यहाँ पर जो हमारी मोरी का चौड़ाई है वहाँ पर कॉर्नर पर हमें इसे तिरछा इस तरह से मिला देना है। देखिए हमने इसे ट्रेंगल शेप इस तरह से तिरछा मिला दिया है। जो ट्रेंगल शेप में चार कपड़े इस तरह से ट्रेंगल शेप में यहाँ से मिलेंगे, तो हमें यहाँ पर सीधे भाग की तरफ से इस तरह से हम यहाँ पर कमर की चौड़ाई में उन चारों ट्रेंगल शेप को जोड़ देंगे। सलवार के चारों कॉर्नर पर हम उन्हें लगा देंगे। इसके बाद देखिए हमें यहाँ पर जितनी भी उनकी चौड़ाई हम कमर की चौड़ाई में हमारी ऐड हो जाएगी और उसके बाद आठ इंच का इस तरह से हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। ये हमारे आसन का निशान रहेगा और हम यहाँ से इसको इस तरह से ट्रिंगल शेप दे देंगे। हमें जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा रहेगा उनको छांट देना है। मैं जब आपको कपड़े पर इसकी कटिंग करके बताऊंगी तो आपको समझ आ जाएगा कि आपको किस तरह से इस कपड़े को रखना है और किस तरह से यहाँ पर इसको निश, निशान लगाना है। मैंने जो सेमी पटियाला सलवार का वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है, आप वहां जाकर इसे चेक कर सकते हैं या फिर आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर भी उसे देख सकते हैं। देखिए इसके बाद हमें यहाँ आ जाता है बेल्ट। बेल्ट का लिए हम सबसे पहले बेल्ट की लंबाई पर निशान लगाएंगे। हमारा यहाँ टू फोल्ड कपड़ा है तो हमने बेल्ट की लंबाई यहाँ ट्वेंटी टू इंच ली है। आप अपनी कमर के हिसाब से जो भी आपकी कमर हो उसमें फाइव या सिक्स इंच प्लस कर कर ले लीजिए। यहाँ बेल्ट हम बड़ा ही रखेंगे। तो यहाँ बेल्ट की लंबाई ट्वेंटी टू इंच है और बेल्ट की चौड़ाई हमारी है एट इंच। इस तरह से एट इंच हम बेल्ट की चौड़ाई रखेंगे। इसके अंदर हम जब नेफा बनाएंगे तो फोल्ड करने पर यहाँ पर सिक्स इंच इसकी बेल्ट की चौड़ाई रह जाएगी। जो हमने सिक्स इंच यहाँ पर मार्जिन माइनस किया था अपनी लंबाई में, वो हमारा बेल्ट यहाँ पर लग जाएगा। तो हमारा पूरी जो सलवार की लंबाई उतनी ही आएगी जितनी हमें चाहिए। हमारा बेल्ट की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी हो गई। इसके बाद मैं आपको यहाँ पर एक पेपर पर कट करके बताती हूँ कि आपको किस तरह से कपड़े पर मार्जिन लगाना है, निशान लगाना है और किस तरह से कटिंग करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर छोटा सा एक पेपर ले लिया है, इसको मैं चार फोल्ड भाग में फोल्ड करूँगी। देखिए हम इस तरह से इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। ये हमने फोर फोल्ड इसे कर लिया है। मैं इसे उल्टी साइड से देखिए इस पेपर को मैं यहाँ पर इस तरह से फोर फोल्ड कर लूँगी। चार भाग में हमें इसे फोल्ड कर लेना है। चार भाग में फोल्ड करने के बाद ये हमारा बंद भाग है और ये हमारी खुली साइड है। तो हम सबसे पहले हमारी लंबाई पर, सलवार की लंबाई जितनी हमें लेनी है उस पर निशान लगाएंगे। तो हम सबसे पहले हम यहाँ पर बेल्ट लगाएंगे। कोई भी बेल्ट की सलवार हो, अगर हम उस सलवार में बेल्ट लगा रहे हैं तो हम उसका मार्जिन अलग निकाल देंगे। तो इस तरह से ऊपर हम बेल्ट का मार्जिन, देखिए बेल्ट का मार्जिन हमने सिक्स इंच निकाल दिया ऊपर। उसके बाद हमारी सलवार की लंबाई फोर्टी इंच है तो हम फोर्टी इंच पर सलवार की लंबाई का निशान लगा लेंगे। देखिए इस तरह से हम, जैसे हमारी चालीस इंच अगर सलवार की लंबाई है तो इस तरह से हम चालीस इंच पर निशान लगा लेंगे। इसके बाद हम खुली वाली भाग में, खुली वाली भाग में हमें आसन का निशान लगाना है तो हम तेरह इंच पर आसन का निशान लगा लेंगे। अगर ये आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उसमें आसन का निशान कम आ जाएगा। ये हमारा आसन का निशान हो गया। आसन के निशान के बाद देखिए इस तरह से ये जो हमारा निशान है वो आसन का सीधा निशान हो गया। ये जो चौड़ाई है हमें पूरी चौड़ाई लेनी है कपड़े की। इसके बाद हमारा जो बंद भाग है उसकी साइड से हम मोरी का निशान लगाएंगे। जैसे हमें मोरी चाहिए सिक्स या एट इंच तो हम यहाँ पर निशान लगा लेंगे। ये बंद भाग की तरफ मोरी का निशान लगेगा हमारा। इसके बाद ये जो मोरी का निशान और ये हमारा आसन का निशान दोनों को हम मिला देंगे। देखिए मैंने कपड़े को यहाँ पर चार भाग में फोल्ड कर लिया। अब सबसे पहले हम कपड़े की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो हम किसी भी सलवार में अगर बेल्ट लगा रहे हैं तो कपड़े के लिए देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर कपड़े इसको चार भाग में मैंने फोल्ड कर लिया। आप अपने कपड़े को भी ऐसे चार भाग में फोल्ड कर लें। फिर उसके बाद हम सलवार की लंबाई पर निशान लगाएंगे। तो हम यदि बेल्ट लगा रहे हैं तो इस तरह से ऊपर हम इंच टेप को भी इसी तरह से ऊपर निकाल देंगे जितना भी मार्जिन हमारा बेल्ट का है। तो सिक्स इंच मार्जिन हम बेल्ट का ऊपर निकाल देंगे। उसके बाद हमारे जैसी फोर्टी इंच सलवार की लंबाई है तो चालीस इंच पर हम निशान लगा देंगे। इस तरह से हम चालीस इंच पर निशान लगा देंगे। इसके बाद इसके बाद ये वाली हमारी साइड बंद भाग है और ये हमारी खुली भाग है। तो खुली भाग की तरफ हम आसन का निशान लगाएंगे। तो हमारा आसन का निशान यहाँ थर्टीन इंच है, तेरह इंच पर हम आसन का निशान लगा देंगे। अगर आप किसी बच्चे की बना रहे हैं तो उसमें आसन का निशान कम लगेगा। इसके बाद हमारा मोरी का निशान, तो ये वाला जो हिस्सा है इसमें हम मोरी का निशान लगाएंगे। बॉटम में हम मोरी की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो इस तरह से आठ इंच या छः इंच पर जितनी भी चौड़ी मोरी आपको चाहिए उस पर आप निशान लगा देंगे। अब इस मोरी के निशान को और इस आसन के निशान को हम तिरछा मिला देंगे। देखिए इस तरह से हमने तिरछा यहाँ पर मिला दिया है और ये वाली जो कमर का हिस्सा है वो हमें पूरा लेना है। जितनी भी हमारे कपड़े की चौड़ाई है हम पूरा इसमें ले लेंगे। अब इसके बाद मैं इसे यहाँ से कट कर देती हूँ। जैसे हमें यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर मैंने यहाँ इसे कट कर दिया। अब इसके बाद यहाँ से कट करने के बाद हमारे आपके कपड़े में से भी इस तरह चार ट्रायंगल शेप आपको मिल जाएंगे। देखिए ये चार ट्रायंगल शेप हमें मिले हैं। हम इन दोनों पैरों को अलग कर लेते हैं हमारी सलवार के। देखिए मैंने यहाँ से इसे अलग कर दिया। देखिए मैंने इन सलवार के दोनों भागों को अलग कर दिया है। अब हमारा जो ये ट्रायंगल शेप है इसको हम इनकी लंबाई में, जहाँ ये हमारे आसन की लंबाई है उसको हम यहाँ पर देखिए इस सीधे भाग में इस तरह से हम जोड़ लेंगे। एक हिस्सा हम यहाँ अटैच करेंगे और एक हिस्से को हम यहाँ अटैच करेंगे। ये जो सीधा वाला भाग है उसे सीधे वाले भाग से हमें अटैच करना है। देखिए इस तरह से दोनों सलवार की पे दोनों सलवार के साइडों पर हमें इसे अटैच करना है। देखिए सीधे भाग में हम ऐसे इनको जोड़ लेंगे। अब ये आपको इस तरह से कॉर्नर यहाँ पर निकला हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर हम इस तरह से सीधा निशान आठ इंच का एक सीधा निशान लगाकर इसे कट कर देंगे। ये हमारी म्यानी का हिस्सा है। देखिए इस तरह से हम आठ इंच पर ये आठ इंच पर निशान लगाकर इन ट्रायंगल शेप को इस तरह से काट देंगे। हमें आठ इंच यहाँ की लंबाई रखनी है। देखिए इस तरह से हम बेल्ट कट कर लेंगे। जितनी भी आपके बेल्ट की लंबाई हो उसकी लंबाई ले लेंगे और चौड़ाई हम इसकी आठ इंच ले लेंगे ताकि हम नेफा बनाने के लिए बाद हमारी चौड़ाई जो है सिक्स इंच रह जाए, जो हमने मार्जिन ऊपर निकाला है। तो देखिए मैंने यहाँ इसको अटैच कर कर आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पेपर को इस तरह से अटैच कर लिया है। पर आप जब ये आपके फाइल वर्क के लिए अच्छा रहेगा, अगर आप फाइल बनाना चाहते हैं सिलाई की तो आप इस तरह से पेपर कटिंग कर कर भी आपकी फ़ाइल में अटैच कर सकते हैं।
अगर आपको सलवार की स्टिचिंग का वीडियो देखना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर सेमी पटियाला की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी कंप्लीट कर ली है। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.